हेलो एवरीवन, इस क्लास में हम लोग सीखेंगे SINE RULE क्या होता है, SINE RULE का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं, कैसे हम SINE RULE को, SINE RULE को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम SINE RULE को समझते हैं। SINE RULE क्या होता है। सबसे पहले हम एक, एक ट्रायंगल ड्रा करेंगे। Let triangle A B C. मान लीजिए कोई ट्रायंगल है, ट्रायंगल में क्या तीन यहाँ पे साइड हो जाएंगे और तीन एंगल हो जाएंगे। तो जो ए, एंगल ए है इसके सामने हम एंगल ए के सामने हम साइड ए कंसीडर करेंगे, एंगल बी के सामने हम यहाँ पे साइड बी कंसीडर करेंगे, एंगल सी के सामने साइड सी कंसीडर करेंगे। तो बेसिकली जो SINE RULE होता है, जो हम यहाँ मान लीजिए कोई भी हम साइड उठाते हैं, मान लो एक साइड उठाते हैं, तो ए और उसके अपोजिट में जो, जो भी एंगल होता है उसका हम साइन ले लेंगे। तो ए अपान साइन ए डिनोमिनेटर में। फिर मान लीजिए हमने कोई साइड बी ले ली, तो बी हमने साइड ली, अब इसके सामने बी के सामने जो एंगल होगा उसका हम साइन ले लेंगे। तो यहाँ पे बी है, बी साइड है, बी साइड के सामने एंगल बी है, तो यहाँ पे हम एंगल बी का आ, साइन ले लेंगे, तो equal to B upon sine B. अब साइड सी यहाँ पे रिमेनिंग है, तो सी अपान यहाँ पे एंगल सी है, तो इसका हम साइन ले लेंगे, तो साइन सी। तो जो SINE RULE होता है वो रेशियो होता है, साइड्स और उसके उसके सामने जो भी एंगल है। अप्लाई करने का तरीका क्या है, कोई भी साइड उठाइए, उसके सामने एंगल देखिए तो उसका साइन ले लीजिए, तो ए अपान साइन ए, और फिर इन सभी के लिए रेशियो बना लीजिए, A upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine A. तो ये होता है SINE RULE. SINE RULE होता है A upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine C. तो अब SINE RULE कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, जब हमें, जब हमें दो साइडें गिवन हो, एक एंगल गिवन हो, तो हम SINE RULE का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर दो एंगल एक साइड गिवन हो तब भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब यहां से अगर हम सबसे पहले मान लीजिए हमें साइड ए बी गिवन है और एंगल साइन ए गिवन है, तो हम साइन बी निकाल सकते हैं। तो हम क्या निकालेंगे, तो ए अपान यहाँ पे लिखेंगे sine A equal to B upon sine B, sine B. तो साइन बी हम अगर निकालेंगे तो साइन बी इक्वल टू हो जाएगा B sine A, B sine A यहाँ पे अपान में बी साइन ए अपान ए। तो इस तरीके से हम साइन बी निकाल सकते हैं। ओके, यहां से हम साइन बी निकाल सकते हैं। अगर मान लो साइन बी गिवन है, हमें साइन ए निकालना है, तो भी हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये जो SINE RULE होता है, तो हमें फाइंड, हम किसी भी ट्रायंगल की साइड्स या फिर एंगल फाइंड आउट करने के लिए यूज करते हैं। ओके, तो अब यूज कब कर सकते हैं, जब दो साइडें गिवन हो, एक एंगल गिवन हो।
या फिर दो एंगल एक साइड गिवन है तो हम SINE RULE का इस्तेमाल, इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, SINE RULE या साइन लॉ सेम ही चीज़ है, उसको हम SINE RULE या साइन लॉ कह सकते हैं। तो SINE RULE का इस्तेमाल तभी हम करते हैं जब मान लो यहाँ पे मैं साइड पता करनी हो या एंगल पता करना हो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है जो काफ़ी क्वेश्चनों में इस्तेमाल हम कर सकते हैं।